पाकिस्तान के लाहौर और पंजाब प्रांत के अन्य हिस्सों में आए विनाशकारी बाढ़ के कारण विभिन्न सब्जियों और फलों की कीमतों में भारी उछाल देखने को मिला है। लाहौर के बाजार में टमाटर की कीमत पाँच सौ रुपये तो प्याज की कीमत चार सौ रुपये प्रति किलो तक पहुँच गई है। सब्जियों के आसमान छूते भाव के बीच पाकिस्तान सरकार भारत से टमाटर और प्याज का आयात कर सकती है। आने वाले दिनों में प्याज और टमाटर की कीमत सात सौ रुपये प्रति किलो के पार हो सकती है। इसी तरह आलू की कीमत चालीस रुपए किलो से बढ़कर एक सौ बीस रुपए किलो हो गई है। दरअसल लाहौर बाजार के थोक व्यापारियों ने कहा है कि बाजार में टमाटर और प्याज समेत अन्य सब्जियाँ नियमित बाजारों की तुलना में सौ रुपये प्रति किलोग्राम कम कीमत पर उपलब्ध थी, लेकिन अब आने वाले दिनों में खाद्य पदार्थों की कीमतें जिस तरीके से बढ़ रही हैं, उम्मीद की जा रही है कि आगे भी बढ़ती रहेंगी, क्योंकि बाढ़ के कारण बलूचिस्तान, सिंध और दक्षिण पंजाब में सब्जियों की सप्लाई बुरी तरह से प्रभावित हुई है। आगामी दिनों में प्याज और टमाटर की कीमत सात सौ रुपये प्रति किलो के पार हो सकती है। इसी तरह आलू की कीमत भी बढ़कर एक सौ बीस रुपये के पार जा सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी से पता चला है कि सरकार वाघा सीमा के जरिए भारत से प्याज और टमाटर आयात करने के विकल्प पर विचार कर रही है। वर्तमान में लाहौर और पंजाब के अन्य शहरों में तोरखम सीमा के जरिए अफगानिस्तान से टमाटर और प्याज की सप्लाई हो रही है। लाहौर मार्केट कमेटी के सचिव की माने तो उन्होंने कहा है कि बाढ़ के कारण शिमला मिर्च जैसी सब्जियों की भी बाजार में कमी हो चुकी है। सरकार भारत से प्याज और टमाटर का आयात कर सकती है। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि भारत में भी प्याज और टमाटर की कीमतों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.